यारे साथियो नमस्कार फिर से एक बार आपका स्वागत है चैतन्य इस्टडी में दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि इलावाद हाई कोट में जो है याचिका दैर की गई थी गरत उत्रों के मामले को लेकर जिसमें कि जो है कोट ने अब जवाब मांगा है देखिए क्या है खबर हम आपको विस्तार से बताते हैं यहाँ पर कहा गया है यहाँ पर देखिए कि इलावाद हाई कोट ने परसदी विद्यालों में 79,000 सायक अध्यापकों की भरती परिक्षा में पिरसनों के गलत उत्रों के सायक अध्यापकों के भरती परिक्षा में सफल अभियर्तियों के आबिदन में मान भी भूल सुधारने पर विचार कर लेने का आदेश दिया है कहा है कि याची की मामले में आदेश की प्रति मिलने के तीन सप्ता के अंदर विचार कर निया मनुसा लिड़े लिए जाए अब देखिए आपर फाराम में संसोधन करने की छूट की मान पर जो है फिरदर्शन जग जग हो रहे हैं और ग्यापन जो है दिये जा रहे हैं अब देखना आईए है कि ऐसा संभाफ हो पाता है या नहीं सिक्षक भरती में महादी भक्ता कल सरकार का पक्षर रखेंगे और हाई कोट की लखनोव बेंच ने साहक सिक्षक के 69,000 स्पदोग पर भरती मामले में उत्तर कुंजी के विबात को लेकर या चिकाव पर अगली सुनवाई के लिए एक जून की तिती नियत की है एक जून को महादी भक्ता सरकार का पक्षर रखेंगे ठीक है तो उम्हें करता हूँ इस चीज़ से आप आके फूर होंगे अब यहाँ पताया गया है कि जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो मेरिट लिस्ट जो है आपकी आज शाम को अत्वा रात में या फिर जो है आपकी सुम्हार या निकल को आ जाएगी ठीक है इसमें कहा गया है आज रात या सुम्हार को आएगी सूची अब सूची के लिए जो गुडानक इस तरह से तहे किया गया है उसके लिए हम पहले से बीडियो बना चुके हैं आप प्लेइलिस्ट में जा करके 69 या सिक्षा भरती इस तरह से प्लेइलिस्ट बने हुए हैं आप जा करके देख सकते हैं परसदी प्रातिम के दिहालों में 79 जार साहक ध्यापक भरती की चैन सुची रहिवार रात ये सोमार सुबर जारी होगी बईसे एक सिक्षा परसद की ओर से 17 मई को जारी टाइम टेबल के अनुसार 31 मई को जिलेवार आवंटन सुची जारी होनी थी लेकिन बाद में क्या वाइल नंबर संशोधन के लिए ऑनलाइन आविदन की जन्तिम रिथी दो दिन बढ़ाने से थोड़ी देर हो सकती है एक लाग शत्तिजा शत्याश्य करतिस अभी हरति को पहले वेक अप लेगी फिर जलेवार सुची त्यार की जाएगी कांसिलिंग के लिए सामाजी दूर एक अधिसूचन जी जारी की है कि आपको कौन से कौन से जो है अपने डाकुमेंट्स किस किस क्रम में लगाने हैं और साथ में क्या क्या लेगर कर जाना है तो अभी जल दी मैं उस पर कुछी समय वीडियो बनाने वाला हूं आप जो है उसको देखते रहना तो फिलाल इस व